हेलो फ्रेंड्स वेल्गम टो मैं चैनल तो आज हम बना रहे हैं भिंडी की सबसी आप सोच रहे होंगे भिंडी की सबसी तो सभी को आती है क्यों बता रहे हैं यह मैं कुछ स्पेशल बता रहे हूं यह देखिए यह हमने भिंडी को इस तरह से गोल कट कर लिया है यह टमाटर दो टमाटर हैं एक बड़ा आलू लिया है हमने और यह दो प्याज लिये है अब आप सोच रहे होंगे कि भिंडी में आलू क्यों इस तरह से बनाईएगा यह भी बहुत अच्छा लगता है अच्छी टेस्ट आती है सबसी में चलिए देखते हैं मैं कैसे बनाती हूं यह दिखिए फ्रेंट्स हमने कढ़ाई में मस्टर्ड ओल ले लिया है जिसे हमने अच्छी से पका लिया है अब इसमें हम हींग डालते हैं और अजवाई अब सबसे पहले हम प्याज डालेंगे प्याज सोटे हलका सोटे करेंगे सिर्फ अब अपने आलू को भी डाल देंगे थोड़ा नमक एड़ करेंगे ताकि आलू जल्दी पक जाए ये देखिए फ्रेंट्स हमारे आलू काफी अच्छे गल गए है अब इस स्टेज पर हम भींडी एड़ करेंगे अब मसाले डालते हैं धनिया पाउडर हल्दी पाउडर लाल मिट्च पाउडर और ये सौफ किसी होई सौफ है सौफ पाउडर वह डाल रहे हैं अच्छे से मिक्स देगे हमारी भिंडिया दोस्तो हाफ डन हो चुकी है अब हम टमाटर एड़ करेंगे और इसको अच्छे से मिलाकर ठक कर पकाएंगे ये देखे फ्रेंड्स हमारी टमाटर भी अच्छे से गल गए हैं विंडि की सब्सी हमारी तयार है अब गैस बंद कर देते हैं ये देखे दोस्तों बहुत ये सब्सी बहुत अच्छी लगती हैं आप पूरी परांठा लोटी चावल किसी के भी साथ इसे इंजॉय कर सकते हैं खाने में बहुत ही चटपटी टेस्टी है ये ये देखे फ्रेंड्स इसमें आपको सभी चीज का टेस्ट भी आएगा खाने में बहुत अच्छी लगती है ऐसे एक बाई जरूर ट्राइ कीजिएगा दोस्तों मेरी कैसी लगती है ये कमेंट बॉक्स में जरूर बताईएगा वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए ओके दोस्तों बाई बाई